हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लाए हैं karjamukti. कर्ज किसके नहीं है? कर्ज सबके हैं, गरीब से लेके अमीर तक सबके कर्जा है, सब कर्ज से परेशान है। तो ये कर्ज चुक भी नहीं रहा, काफ़ी परेशानी आ रही है। तो उसके लिए ये उपाय लाए हैं, कर्ज कैसे चुकेगा, karjamukti कैसे पाएंगे हम। तो ये दोस्तों, ये जो यंत्र है आप ये देख रहे होंगे, ये यंत्र सिंपल है, इसमें कोई विधिवत नहीं है, कोई मंत्र नहीं है, कोई वो नहीं है, बिल्कुल सरल विधि है, एकदम सरल विधि। ऐसा यंत्र आप एक नॉर्मल कागज़ के ऊपर बना ले, जैसे तो मैंने अभी ग्रीन पेन से बनाया, पर लेकिन आपको ये इस लकड़ी देख रहे होंगे, ये लकड़ी से, ये चंदन से बनाना है, ये चंदन से बनाना है, ये पूरा का पूरा ऐसा का ऐसा आपको ये चंदन से बनाना है। ये ये यंत्र आप एक कागज़ के ऊपर चंदन से इस लकड़ी के माध्यम से, मतलब ये अनार की एक लकड़ी है, घोल की एक लकड़ी है जिसको कहते हैं हम, लकड़ी के माध्यम से अष्टगंध चंदन है, ये अष्टगंध चंदन से ये यंत्र बनाना है आपको एक नॉर्मल कागज़ के ऊपर। बनाने के बाद में आपको उसके ये पानी लिया है हमने, ये पानी लिया है, एक कटोरी के अंदर पानी है, उस पानी के अंदर इस यंत्र को डुबो देना है। ये हमने डुबो दिया। करीबन सवा घंटे तक आपको इसको यंत्र को डुबो के रखना है। सवा घंटे होने के बाद में इस यंत्र को आप निकालना बाहर। जब आपका ये पूरा यंत्र इसमें घुल जाएगा, ये यंत्र पूरा इसमें घुल जाएगा, चंदन का ये पीला पानी हो जाएगा, तो इस जिस भी जातक के, जिस भी पर्सन के कर्जा हो रहा है, वो ये पानी पी लेना है। और इस यंत्र को अपने नज़दीक कुएं में या बोरिंग के या नदी हो तो नदी के पास में, वहाँ पर उसको ये यंत्र को ये फोल्ड करके विसर्जन कर देना है, विसर्जन कर देना है। ये मंगलवार से शुरुआत करनी है, मंगलवार के दिन प्रारंभ करना है। आपको बता दूं, मंगलवार के दिन करना है और मंगलवार से लेके अगले मंगलवार तक सात दिन लगातार कंटिन्यू ऐसे करना है। इसमें कोई मंत्र नहीं है, कोई विधिवत नहीं है, सिंपल सरल विधि है एकदम। ये करना है सात दिन तक। आपका धीरे धीरे karjamukti होने लगेगी, आपको सुख शांति मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।